Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ Showtime web series के नेक्स्ट टू एपिसोड्स। अभी तक इसका फर्स्ट पार्ट ही रिलीज़ हुआ है, मतलब फोर एपिसोड्स, तो आज ये वेब सीरीज़ ख़त्म हो जाएगी। जिसने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है वो पहले फर्स्ट पार्ट देख लो। फर्स्ट पार्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए स्टोरी स्टार्ट करती हूँ। स्टार्टिंग में साउथ की एक मूवी हिट हो गई है और अब बॉलीवुड में उस मूवी का रीमेक बनने की बातें चल रही है। फिर रघु के पास इन्वेस्टर रुस्तम का कॉल आता है। रघु ने अरमान और उसकी वाइफ मंदिरा दोनों को ही रसिया में शूटिंग के लिए मना लिया था, तो अभी रुस्तम इसकी फिल्म में पैसे लगाएगा। बट फिर जब ये न्यूज़ बाहर आई कि मंदिरा अगेन कम बैक कर रही है, मीडिया इसकी दीवानी हो गई और अरमान अपनी ही वाइफ से जेलस फील करने लग गया। इसने रघु को डबल क्रॉस करके माही की फिल्म को हाँ बोल दिया। तो गुस्से में पागल रघु अरमान के घर जाकर चिल्लाने लगता है, पर अरमान ने इसे ही इंसल्ट करके घर से निकाल दिया कि तुम खुद को फिल्मों का खुदा समझते हो, किसी भी फिल्म को हिट करा दोगे। पर माही जानती है कि फिल्मों का खुदा एक्टर होता है। उधर यास्मीन को पता चल गया कि रघु ने उसी की फिल्म एजेंट हसीना मंदिरा को दी है। यास्मीन कितने टाइम से रघु से उसके लिए रिक्वेस्ट कर रही थी और स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो कर रही थी। अब ये रघु को बार बार कॉल कर रही है तो रघु उसका कॉल ही नहीं उठा रहा। उधर माही की 1857 फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हो गई। माही ने इसके लिए एक टैलेंटेड आउटसाइडर मीना को मेन एक्ट्रेस का रोल दिया। फिर माही अपने बीएफ पृथ्वी को उसका ड्रीम परस्यू करने को बोल रही है। पृथ्वी स्टोरी राइटर बनना चाहता है तो अभी पृथ्वी स्टोरी रेडी करके लाएगा और माही इसकी हेल्प करेगी फिल्म बनाने में। फिर पृथ्वी माही को अपनी सिस्टर से मिलाने ले गया। सुरभि ऊपर से हैप्पी लग रही है, बट माही ने उसकी नेक पर चोट के निशान देख लिए थे। सुरभि का हस्बैंड आकाश डोमेस्टिक वायलेंस करता था। सुरभि की हैसियत उस घर में बस नौकर जितनी ही थी। माही को तो ये सब समझ आ रहा था, बट पृथ्वी को नहीं। जब वापस आकर माही ने ये पृथ्वी से शेयर करने की कोशिश की तो पृथ्वी ने माही को ही चुप करा दिया, ये बोल के कि वो सुरभि और आकाश का पर्सनल मैटर है, मैं आज तक उनके बीच नहीं बोला तो तुम भी मत बोलो। अब रघु घर आया तो यास्मीन ने इससे फाइट की कि तुम जानते हो कि एजेंट हसीना के लिए ये कितना हार्ड वर्क कर रही थी, ऐसे मूवी से निकाले जाने पर इसके एक्टिंग करियर पर भी बुरा असर पड़ेगा। बट रघु तो इसी को सुनाने लग गया कि भूल गई कहाँ से उठाकर लाया था, आइटम सॉन्ग्स करती हो तुम बस, इसके अलावा एक्टिंग से तुम्हारा दूर दूर तक नाता नहीं है। मतलब रघु ने यास्मीन की बहुत इंसल्ट कर दी। अब यास्मीन एक सॉन्ग को शूट कर रही थी, तभी उसकी डॉक्टर की कॉल आई और इसको बताया कि ये प्रेग्नेंट है। यास्मीन पूरी टूट चुकी है क्योंकि कल ही तो रघु का रियल फेस देखा था। अब उसको ये न्यूज़ बताएगी तो वो पता नहीं कितना गंदा बोलेगा और प्रेगनेंसी की वजह से इसका खुद का एक्टिंग करियर भी स्टार्ट होने से पहले ही ख़त्म हो जाएगा।
अब रघु का फिल्म प्रोडक्शन हाउस सुन पड़ा हुआ है। तभी इसको एक डायरेक्टर साजन का मैसेज आता है। ये स्टार्टिंग में भी रघु के पास एक फिल्म की स्क्रिप्ट लेकर आया था, बट तब रघु इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस विक्टर स्टूडियो को चला रहा था तो छोटे लोगों से नहीं मिलता था। बट आज साजन का मैसेज मिलते ही वहाँ भागा भागा चला गया। गाइस याद है थर्ड एपिसोड की स्टार्टिंग में ही साउथ की एक मूवी हिट हुई थी, तो साजन के पास उस फिल्म का रीमेक बनाने का राइट है। इसने फिल्म के रिलीज होने से पहले ही वो राइट खरीद लिया था। तो अभी अगर रघु हाँ बोलता है तो ये उस फिल्म को बनाएंगे, बट साजन की एक कंडीशन है कि उस फिल्म में इसका बेटा मोन्टो हीरो का रोल करेगा। उधर माही इनकी फर्स्ट कंप्लीट फिल्म स्क्रू ढीला देख रही है। ये रघु का विक्टर स्टूडियो के साथ लास्ट प्रोजेक्ट था, सब कुछ रेडी है, बस रिलीज होना है और इसमें भी मसाला भरा हुआ है, तो माही तो ये पसंद नहीं करती, पर पैसे लगे हुए हैं और पब्लिक को ऐसी ही पसंद आती है, तो माही इसको नहीं रोक पाएगी। बट फिर इसको मूवी को प्रेजेंट करने के क्रेडिट में रघु का नाम दिखा। रघु ने विक्टर से डील की हुई थी कि जो भी प्रोजेक्ट रघु बनाएगा उसमें क्रेडिट इसी के नाम पर होगा और प्रॉफिट भी वही लेके जाएगा। विक्टर स्टूडियो के पास बस इतना ही बचेगा कि सैलरीज पे कर पाए। तो माही रघु की जगह स्टूडियो का ही नेम डालने को बोल रही है और प्रॉफिट भी इन्हीं की कंपनी को मिलेगा। बट ये इस मूवी के लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि मूवी रघु ने बनाई थी। अब सेट पर अरमान के डायलॉग्स और मीना के डायलॉग्स में मीना के पास ज़्यादा ऑडियंस कैचिंग डायलॉग और सीन्स थे और वो एक्टिंग भी अच्छी कर रही थी, तो सभी उसी की तारीफ़ कर रहे थे। तो अरमान जो अपनी वाइफ से जेलस हो गया था वो मीना को इससे आगे कैसे टॉलरेट करता। ये अगेन अपने वैनिटी वैन में बंद होकर बैठ गया। माही को ही इससे बात करने आना पड़ा। अरमान बोल रहा है कि मीना से अच्छी एक्टिंग नहीं हो पा रही है, उसे रिप्लेस करना चाहिए। पर माही जानती है कि अरमान फालतू के नखरे कर रहा है, ये मीना को नहीं निकालेगी। अरमान को ही अपने कन्वीनियंस के हिसाब से शूटिंग स्टार्ट करनी पड़ेगी। पर अरमान कहाँ मानने वाला था, जब माही को परेशान करके बात नहीं बनी तो इसने मीना के लिए डेली शूटिंग करना हार्ड कर दिया, बार बार रीटेक लेकर और उसकी एक्टिंग में ऑब्स्टेकल्स लाकर। एंड में मीना डेली की इंसल्ट टॉलरेट नहीं कर पाई और माही को बात करने बुलाई। माही और सत्य कृष्णन दोनों जानते हैं कि मीना कितनी टैलेंटेड है, अरमान ही उसको परेशान कर रहा है। पर एट द एंड मूवी से सुपरस्टार को नहीं निकाला जा सकता था तो मीना को ही निकालना पड़ा। उधर यास्मीन को डॉग का कॉल आ रहा है, वो चाहते हैं कि ये बेबी के फादर के साथ क्लिनिक आए, बट यास्मीन अभी तक रघु को इस बारे में नहीं बता पाई है। ये डरी हुई है कि वो कैसे रिएक्ट करेगा। रघु की मोम यास्मीन के सैड फेस को देखकर बोल रही है कि रघु और तुम्हें सेटल होना चाहिए या नहीं, ये डिसीजन तुम्हारा भी होना चाहिए, किसी को अपना ये हक मत छीनने देना।
फिर इधर माही अपनी पुरानी जॉब की फ्रेंड अदिति से मिलने आई। अदिति ने माही को यास्मीन की प्रेगनेंसी की बात बताई। अदिति न्यूज़ चैनल में काम करती है तो कहीं से ये न्यूज़ मिली होगी इसको। अब माही ने रघु को अपने ऑफिस में बात करने को बुलाया ताकि उसे मना सके कि फिल्म क्रेडिट में कंपनी का नेम होना चाहिए और प्रॉफिट भी कंपनी को मिलना चाहिए। पर ये नहीं मानने वाला, ना ही रघु ने हाफ हाफ के लिए भी हाँ किया। आफ्टर ऑल फिल्म बनाने में इसने मेहनत की थी। तब माही ने इसको गुस्सा दिलाने को यास्मीन की प्रेगनेंसी वाली बात बता दी कि अगर ये न्यूज़ बाहर आई तो तुम तो बर्बाद हो जाओगे। अब रघु सीधा यास्मीन के पास गया। यास्मीन आज भी यही ट्राई कर रही थी कि रघु को कैसे सच बताएगी, बट रघु तो आते ही उस बेबी से छुटकारा पाने को बोल रहा है और यास्मीन पर ही ब्लेम डाल दिया कि इसको मूवी नहीं दी तो ये रघु को इस न्यूज़ को बाहर लाकर बर्बाद करना चाहती है। पर यास्मीन ऐसा कुछ भी नहीं चाहती थी। इसने तो रघु को तब भी लव और सपोर्ट किया था जब रघु के पास कुछ भी नहीं था। यास्मीन रघु के ऐसे बिहेवियर से बहुत ज़्यादा हर्ट हो चुकी है। उधर पृथ्वी आज अगेन अपनी सिस्टर सुरभि से मिलने गया था, पर वो रोने के अलावा इसको कुछ बोल नहीं पाई। पृथ्वी अपनी सिस्टर को लव करता है, बट इसकी अपब्रिंगिंग ही ऐसी हुई थी कि अपनी सिस्टर की पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर ना करे, इसलिए ये आज से पहले सब इग्नोर कर रहा था, बट आज अपनी सिस्टर को रोते देखकर इग्नोर नहीं कर पाया। ये माही को जाकर सब बताता है और बोलता है कि ये अपनी फिल्म की स्टोरी इसी चीज़ पर लिखेगा, यही टॉपिक होगा इसकी फिल्म का। माही इसको फुल सपोर्ट दिखाती है। अब रघु की विक्टर स्टूडियो से बनी हुई लास्ट फिल्म स्क्रू ढीला रिलीज हो गई और हॉल में सीटियाँ भी बज गई। ये 100 करोड़ अर्न कर लेगी। नेक्स्ट डे रघु ने एजेंट हसीना फिल्म में मंदिरा के साथ एक और लीडिंग एक्ट्रेस को रोल दिया। ये मीना ही थी, वही तो माही की 1857 मूवी कर रही थी, बट अरमान की वजह से निकाल दी गई थी। मीडिया में भी यही रूमर्स थे कि अरमान की वजह से मीना को निकाला गया था, बट यहाँ अरमान की वाइफ मंदिरा ने अरमान को सपोर्ट करते हुए सारा ब्लेम माही पर डाल दिया, ये बोलकर कि अरमान ने पहले भी फ्रेश स्पेसेस को लॉन्च किया है, वो ऐसे नहीं करेगा। फिर मीना ने भी झूठ बोल दिया कि माही की टू फिल्म्स की डेट क्लैश हो रही थी, वे एडजस्ट नहीं करना चाहते थे। फिर उधर विक्टर स्टूडियो में 1857 मूवी की शूटिंग खत्म होने ही वाली है, बस थ्री डेज का काम बचा है, बट अगेन अरमान गायब। फिर पता चला कि न्यूज़ में अरमान और उसकी लास्ट फिल्म की को स्टार की पिक्स वायरल हो रही हैं। अरमान ने अपनी वाइफ को चीट किया, वो कैसे अपनी को स्टार के साथ अफेयर रखा, ये सब न्यूज़ चलने लग गई। लोगों ने ऐसे हीरो को तात्या टोपे का कैरेक्टर प्ले करने पर भी रोक लगवाने को फिल्म को बाइकआउट करना स्टार्ट कर दिया। अरमान ने अपनी साइड से फुल ट्राई किया इस न्यूज़ को दबाने का, बट नहीं कर पाया। गाइस ये सब रघु और जैको ने मिलकर मीडिया में फैलाया था। रघु ने माही को बर्बाद करने को किया ये सब। अब यहीं पर वेब सीरीज़ का फर्स्ट पार्ट फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपना ओपिनियन इस मूवी के बारे में या हमारे चैनल और इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care of yourself, bye bye.